Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही special independence day theme cake जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही आसान तरीके से आज हम इसे बनाने वाले हैं। बहुत सारे टिप्स वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ताकि वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहे और आप घर में इसे बहुत ही आसानी से बना पाएँ। तो चलिए फिर जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए।
दोस्तों, इससे पहले कि हम केक के लिए बैटर तैयार करें, हम केक टिन को पहले से ही रेडी करके रख लेंगे। यहाँ पर मैंने सिक्स इंच का केक टिन लिया है। ये लूज़ बॉटम केक टिन है। दोस्तों, अगर आपका केक अच्छे से डीमोल्ड नहीं होता है तो आप इस तरह का केक टिन ले सकते हैं। तो देखिए, इसका जो बॉटम है वो अलग हो जाता है, तो आप आसानी से केक को डीमोल्ड कर सकते हैं। तो आज मैंने यही केक टिन लिया है, आप इसकी जगह पे सिंपल केक टिन भी ले सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा ऑयल से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर बटर पेपर भी लगा सकते हैं। दोस्तों, वैसे तो ये नॉन स्टिक होता है, लेकिन फिर भी हमने इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल इस तरह से लगा दिया है ताकि केक आसानी से डीमोल्ड हो जाए। तो इसके किनारों में भी आप अच्छे से इस तरह से ऑयल लगा दीजिए। आप इसको ऑयल, बटर या फिर घी के साथ भी ग्रीस कर सकते हैं। तो मैंने एक बटर पेपर कट करके रखा था, वो मैं इसके अंदर इस तरह से लगा दूंगी। आप चाहें तो केक टिन के अंदर साइड में भी बटर पेपर कट करके लगा सकते हैं। तो मैं साइड में तो नहीं लगा रही हूँ, मैंने बस एक बटर पेपर इसके अंदर कट करके डाल दिया है और इसे भी ऑयल से ग्रीस कर देंगे। तो चलिए अब हम केक के लिए बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप होममेड वेनिला प्रीमिक्स। दोस्तों, वेनिला प्रीमिक्स की रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पे अपलोड की है, आप चाहें तो वो देख सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसकी जगह पे रेडीमेड प्रीमिक्स भी ले सकते हैं। तो अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं तीन बड़े चम्मच three tablespoon refined oil add कर रही हूँ। ऑयल के अंदर कोई भी स्मेल नहीं होनी चाहिए, बिना स्मेल का कोई भी कुकिंग ऑयल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ ड्रॉप्स मैं पाइनएप्पल एसेंस के ऐड कर रही हूँ। दोस्तों, आप जिस भी फ्लेवर में केक को बनाना चाहते हैं वो एसेंस से आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आज मैं इस केक को पाइनएप्पल फ्लेवर में बना रही हूँ, तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पाइनएप्पल एसेंस ऐड किया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर केक का बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर के अंदर गुठलियाँ वगैरह बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए, एकदम स्मूथ बैटर हमें तैयार करना है। और पानी को आप थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कीजिए और इस तरह का एकदम स्मूथ बैटर हमें तैयार करना है और आप इसकी कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं। तो अब हम बैटर को केक टिन के अंदर डाल देंगे। तो सारा बैटर को हम इस तरह से ऊपर से केक टिन के अंदर डाल देंगे और अब हम इसे एक दो बार टैप कर देंगे ताकि कोई एक्स्ट्रा एयर बबल्स इसमें ना रहे। तो चलिए अब हम इसे बेक होने के लिए रखेंगे। तो मैं इसे कढ़ाई में बेक कर रही हूँ। कढ़ाई को मैंने लो फ्लेम पे प्रीहीट कर लिया था। अब हम इसको ढक्कन से कवर करने के बाद 40 से 45 मिनट तक बेक करेंगे।
जब तक केक बेक हो रहा है हम यहाँ पर क्रीम को विप कर लेंगे। दोस्तों, आपकी बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिलते हैं कि हमारी क्रीम अच्छे से विप नहीं होती है, तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि आप क्रीम को किस तरह से अच्छे से विप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली है एक कप चिल्ड Whipping cream और नीचे मैंने एक बर्तन में पानी रखा है, एकदम ठंडा पानी है, उसमें थोड़े से आइस क्यूब्स मैंने डाल दिए हैं और ऊपर आप इस तरह से क्रीम वाला बाउल रख सकते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर कहते हुए सुना होगा कि क्रीम के अंदर आइस क्रिस्टल्स बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये बर्फ़ के टुकड़े हैं। जब हम क्रीम को मार्केट से लेके आते हैं तो हम उसे फ्रीज़र में रखते हैं, तो उससे क्या होता है कि इस तरह से क्रीम के अंदर बर्फ़ जम जाती है। तो ये आइस क्रिस्टल्स क्रीम के अंदर नहीं होने चाहिए। अगर आप इस तरह से ही क्रीम को विप करेंगे तो क्रीम अच्छे से विप नहीं हो पाती है। तो हम इन्हें चम्मच से इस तरह से चला लेंगे तो ये जो बर्फ़ के टुकड़े हैं वो चम्मच से ही मेल्ट हो जाएंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप पहले क्रीम को फ्रीजर से बाहर निकाल कर फ्रिज में रखिए, जहाँ पर आप दूध वगैरह रखते हैं, तो क्रीम जो है वो मेल्ट हो जाती है, लेकिन क्रीम ठंडी ही रहती है। उस क्रीम को आप विप कीजिए। तो मैंने आपको दिखाने के लिए आज इस तरह की क्रीम ली है। तो देखिए चम्मच से चलाकर हम ये आइस क्रिस्टल जो है वो बिल्कुल इस तरह से ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद हम क्रीम को विप करेंगे तो आपकी क्रीम अच्छे से विप हो जाएगी। तो बहुत सारे फ्रेंड्स के कमेंट्स आते थे कि हमारी क्रीम अच्छे से स्टिफ नहीं हो पाती है। तो देखिए यहाँ पर हमने जो बर्फ़ के टुकड़े हैं वो अच्छे से मेल्ट इनको कर लिया है चम्मच से। तो आप चाहें तो हैंड विस्कर से कर सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिक बीटर से भी आप उसे लो स्पीड पे चला के ख़त्म कर सकते हैं ये बर्फ़ के टुकड़े। तो अब हम क्रीम को विप करेंगे। तो पहले हम क्रीम को लो स्पीड पे विप करेंगे, उसके बाद हम इसकी स्पीड को बढ़ाएंगे। तो एक से दो मिनट के लिए आप इसे लो स्पीड पे विप कीजिए। तो यहाँ पर मैंने इलेक्ट्रिक बीटर लिया है, आप इसकी जगह पे हैंड विस्कर भी ले सकते हैं, तो उससे भी आप क्रीम को विप कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा पाइनएप्पल एसेंस इसमें ऐड कर रही हूँ। आप जिस भी फ्लेवर में केक को बनाएं तो आप थोड़ा सा एसेंस क्रीम के अंदर भी ऐड कर दीजिए तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अब हम क्रीम को स्टिफ होने तक अच्छे से विप कर लेंगे। तो यहाँ पर क्रीम जो है वो अच्छे से स्टिफ हो चुकी है और इसको विप करने में मुझे पंद्रह से बीस मिनट लगे हैं। तो चलिए क्रीम विप हो चुकी है, इसे हम फ्रिज में रख देते हैं। तब तक हम केक को देख लेते हैं। यहाँ पर केक भी अच्छे से बेक हो चुका है। टूथपिक को सेंटर में डालकर इस तरह से चेक कर लेंगे कि केक अच्छे से बेक हुआ है या नहीं। तो देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन है, इसका मतलब केक अच्छे से बेक हुआ है। और केक को बेक होने में 40 से 45 मिनट का समय लगा है। और अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर केक जो है वो पूरी तरह से ठंडा हो गया है। तो अब हम नाइफ़ को इसके इस तरह से केक टिन के किनारों में चला देंगे ताकि ये इजीली डीमोल्ड हो जाए। तो देखिए ये बहुत इजीली डीमोल्ड हो जाता है। अगर आपका केक अच्छे से डीमोल्ड नहीं होता है तो आप इस तरह का केक टिन भी ले सकते हैं। और केक अच्छे से बेक हुआ है, बहुत ही अच्छा सा कलर केक में आया है। तो इस तरह से हम इसे बॉटम से अलग कर लेंगे। तो देखिए मैं इसे हाथों से हल्का सा प्रेस करते हुए हम इसे अलग कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाता है। हमने इसके अंदर एक बटर पेपर भी डाल दिया था, तो बटर पेपर को इस तरह से हटा देंगे। तो केक अच्छे से बेक हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है केक। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। दोस्तों, इस केक को हमने होममेड प्रीमिक्स के साथ तैयार किया है। आप चाहें तो बिना प्रीमिक्स के भी केक बना सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मैंने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड की है। तो अब हम इसको जो अनइवन ऊपर की इसकी लेयर है उसे हम इस तरह से कट करके निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छी जाली केक के अंदर आई है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। ऊपर से हम इसे टॉप लेयर को इवन कर लेंगे, लेकिन हम इसे फेंकेंगे बिल्कुल भी नहीं। जो हमने कट किया है उसे भी हम केक के अंदर ही लगाएंगे, नहीं तो केक की हाइट कम हो जाएगी। तो मैं इसे दो लेयर में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो तीन लेयर में भी केक को कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आज मैं इसकी दो लेयर ही कट कर रही हूँ। तो देखिए हमने इस तरह से इसे कट कर लिया है। आप चाहें तो थ्रेड से भी इसे कट कर सकते हैं सेंटर से। तो यहाँ पर हमने केक की दो लेयर को कट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है केक और जाली भी बहुत ही अच्छी आई है। तो चलिए अब हम आइसिंग करेंगे। तो यहाँ पर पहले केक बोर्ड के ऊपर थोड़ी सी क्रीम लगा लेंगे, उसके ऊपर केक की पहली लेयर रखेंगे और इसे शुगर सिरप से सोक कर लेंगे।
शुगर सिरप बनाने के लिए दो चम्मच पाउडर शुगर के अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया था और उसी में मैंने डाल दिया था थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश, ताकि टेस्ट बहुत ही अच्छा सा आए। तो इसे हम शुगर सिरप से अच्छे से सोक कर लेंगे इस लेयर को। इसके बाद हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा पाइनएप्पल क्रश। दोस्तों पाइनएप्पल क्रश डालने से टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अच्छे से इस तरह से नाइफ़ से फैला देंगे। अब हम इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे। तो क्रीम को हमने Whip करके रखा था। आप क्रीम को पहले से फ्रिज में थोड़ी देर के लिए Whip करके रख सकते हैं। तो मैंने क्रीम को Whip करके रख लिया था। तो अब हम क्रीम को पूरी लेयर के ऊपर इस तरह से फैला देंगे। तो एक अच्छा सा केक को खाते हुए क्रंच भी आए। तो मैं यहाँ पर थोड़े से चोको चिप्स ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़े से वाइट चोको चिप्स इस तरह से डाल दिए हैं और इसे नाइफ से सेट कर दीजिए।
अब जो केक की हमने अनइवन लेयर को कट किया था उसे मैं इस तरह से लगा रही हूँ। दोस्तों आप इस तरह से केक के बीच में इस तरह से लगा सकते हैं ताकि बिल्कुल भी पता ना चले। तो अब हम इसको भी थोड़ा सा शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। ऐसा करने से क्या होता है दोस्तों कि केक की हाइट कम नहीं होती है। तो अब हम इसके ऊपर क्रीम लगाकर इसे क्रीम से पूरी तरह से कवर कर देंगे। तो आप इस तरह से अपने केक को अच्छी हाइट दे सकते हैं। अगर इस तरह से आपका केक जो है उसकी टॉप लेयर जो है अनइवन होती है, आप उसको कट करके इस तरह से सेंटर में लगा सकते हैं। इसके ऊपर हम थोड़ी से चोको चिप्स डाल देंगे। दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर चॉकलेट को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। अब यहाँ पर हमने केक की सेकंड लेयर इस तरह से रख दी है और इसे भी शुगर सिरप से हम सोक कर लेंगे। तो शुगर सिरप से सोक करने से केक काफ़ी देर तक सॉफ्ट और मॉइस्ट रहता है। तो हमने इसे अच्छे से शुगर सिरप से सोक कर लिया है और अब हम इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे और पूरे केक को क्रीम से कवर कर लेंगे।
तो केक की टॉप लेयर के ऊपर हमने क्रीम को लगा लिया है। अब हम साइड में इस तरह से थोड़ी थोड़ी क्रीम लेकर साइड में भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे पहले क्रम कोट कर रही हूँ, उसके बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये क्रीम जो है ये लेयर अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद हम इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग करेंगे। तो यहाँ पर जो क्रीम है हमने लगा ली है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए, मैं इसे पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी। उसके बाद हम इसकी फ़ाइनल फिनिशिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने केक को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। मैंने इसे पाँच मिनट के लिए रखा था और अब आप देखेंगे कि बहुत अच्छे से क्रीम इस पर लगती है, बहुत अच्छे से क्रीम से केक कवर हो जाता है। तो जहाँ जहाँ आपको लगे कि केक नज़र आ रहा है, क्रीम से अच्छे से कवर कर लीजिए। और इसको साइड से फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है स्क्रैपर। तो स्क्रैपर से हम जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसे स्क्रैप कर देंगे और टॉप लेयर को अच्छे से इस तरह से क्लीन कर लेंगे। और जब भी आप टॉप लेयर को इस तरह से क्लीन कर रहे हैं तो आप पैलेट नाइफ को हर बार साफ़ कर लें, किसी कपड़े से पोंछ लें, तो बहुत ही अच्छे से इसकी फिनिशिंग आ जाती है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से हमने केक की आइसिंग कर ली है। और अब हम बनाएंगे चॉकलेट गनाश। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वाइट चॉकलेट को इस तरह से कट कर लिया है। यहाँ पर मैंने हंड्रेड ग्राम वाइट चॉकलेट ली थी, उसे मैंने इस तरह से कट कर लिया है और उसे इस तरह से एक गर्म पानी का बर्तन मैंने नीचे रखा है, उसके ऊपर इस तरह से रखेंगे और दो बड़े चम्मच इसमें दूध डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम पोरिंग कंसिस्टेंसी का गनाश बना रहे हैं, तो इसे मेल्ट होने दीजिए। मैंने कुछ ही सेकंड के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दिया था और चॉकलेट जो है वो अच्छे से मेल्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो थोड़ी देर के लिए हम इसे चम्मच से इस तरह से चला लेंगे। तो आप देखिए एकदम स्मूथ कंसिस्टेंसी का हमारा चॉकलेट गनाश जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। बिना न्यूट्रल जेल के हम इस तरह से गनाश तैयार कर सकते हैं। तो आज हम बना रहे हैं Tiranga cake, तो हम उसके लिए कलर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चॉकलेट गनाश को इस तरह से तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया है। तो एक पार्ट मैं इस तरह से बर्तन में ही छोड़ रही हूँ और दो पार्ट को मैंने इस तरह से कटोरियों में डाल लिया है। और अब हम एक में डाल देंगे ग्रीन कलर। तो यहाँ पर हमने लिया था ग्रीन जेल फूड कलर, डालकर अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए। और दूसरे बाउल में हम डाल रहे हैं यहाँ पर ऑरेंज लिक्विड फूड कलर। आपके पास जेल फूड कलर है तो वो डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। इस तरह से हमारा केसरिया कलर जो है वो तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा दो कलर का गनाश जो है वो तैयार हो गया है और एक कलर तो हमने सिंपल वाइट ही रखा है। तो अब हम इस तरह से इसे मार्क कर लेंगे। यहाँ पर मैं पैलेट नाइफ से इसे थोड़ा सा मार्क कर रही हूँ और यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक शीट को इस तरह से कट कर लिया था, तो उसे हम इस तरह से केक के अंदर लगा देंगे क्योंकि हमें यहाँ पर गनाश को पोर करना है। तो आप कोई फाइल फोल्डर ले सकते हैं, उसमें से कट कर सकते हैं इस तरह से। तो आप इस तरह से केक के ऊपर इस तरह लगा दीजिए और जो वाइट कलर का गनाश है उसे हम इस तरह से सेंटर में डाल देंगे। और इसको डालने के बाद हम इसे चम्मच से हल्का सा स्प्रेड कर देंगे। बस ये काम आप ध्यान से करिए ताकि क्रीम बाहर बिल्कुल भी ना आने के लिए बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे स्प्रेड करना है। अब जो ग्रीन कलर का गनाश हमने तैयार किया है उसे हम इस तरह से साइड में डाल देंगे।
और बहुत ही हल्के हाथों से डालिए, बिल्कुल भी क्रीम बाहर नहीं निकलनी चाहिए। आप चाहे तो पाइपिंग बैग के अंदर भर कर भी इस तरह से गनाश को डाल सकते हैं, लेकिन मैंने तो चम्मच से ही डाल दिया है। बहुत ही आसानी से आप इसे कर सकते हैं। ग्रीन कलर हमने डाल दिया है। अब हम दूसरी साइड डालेंगे यहाँ पर केसरिया कलर। इस तरह से चम्मच से ऊपर से पोर कर दीजिए। तो देखिए बहुत ही हल्के हाथों से कीजिए और इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। दोस्तों इसी चम्मच से मैं इसकी यहाँ पर आर्टिफिशियल ड्रिपिंग कर रही हूँ। इससे केक साइड से बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और जिस तरफ हमने ग्रीन कलर का गनाश इस तरह से पोर किया था उस तरफ भी हम इस तरह से आर्टिफिशियल ड्रिपिंग कर देंगे। और इस तरह से साइड से केक बिल्कुल भी खाली खाली नहीं लगता है। दोस्तों जो गनाश केक बोर्ड के ऊपर गिर गया है उसे आप अच्छे से क्लीन कर लीजिए और इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिए। तो मैंने इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखा था। उसके बाद हम इसके ऊपर जो हमने इस तरह से पट्टियाँ लगाई थी प्लास्टिक की, उसे हटा देंगे। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत केक के ऊपर कलर लग रहे हैं, एकदम कलरफुल केक तैयार हो गया है। तो चलिए अब जो साइड में हम बॉर्डर तैयार करेंगे, मेरे पास थोड़ी सी क्रीम बच गई थी तो मैं स्टार नोज़ल, यहाँ पर मैंने छोटा स्टार नोज़ल लगाया है, उसी से मैं यहाँ पर बॉर्डर तैयार कर रही हूँ। बॉर्डर से केक काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। अब जो तिरंगा के अंदर सेंटर में होता है अशोक चक्र, वो बनाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने इस तरह का डिस्पोजेबल कप लिया है और इसके ऊपर हम डाल देंगे वाइट मेल्टेड चॉकलेट। मैंने यहाँ पर थोड़ी सी वाइट चॉकलेट को मेल्ट कर लिया था, इसके ऊपर इस तरह से डाल देंगे। तो अब हम इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये सेट हो जाए। तो मैंने इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखा और ये अच्छे से सेट हो गया है। तो इस चॉकलेट को हम बाहर निकालने के लिए मैं इसे, ये जो पेपर कप है इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे ताकि ये चॉकलेट जो हमने बनाई है वो अच्छे से डीमोल्ड हो जाए। तो मैं इसे इस तरह से सीज़र से कट कर रही हूँ। तो इसे हल्का सा अंदर से आप प्रेस करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से डीमोल्ड हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही आसानी से निकल गई है। आप चाहें तो किसी प्लास्टिक के कंटेनर के अंदर भी इस तरह से तैयार कर सकते हैं। अब जो चक्कर के अंदर लाइंस होती हैं वो होती हैं ब्लू कलर की, लेकिन मैं इन्हें चॉकलेट गनाश से ही बना रही हूँ। आप चाहें तो वाइट चॉकलेट के अंदर थोड़ा सा ब्लू कलर ऐड करके भी ये लाइंस तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। उसके बाद हम इसे केक के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। दोस्तों बहुत ही आसानी से आप इसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए चॉकलेट गनाश से ही हम ये इस तरह से राउंड को तैयार कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमारा Tiranga cake जो है बिल्कुल तैयार हो गया है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। आप इसे घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये बहुत ही special Independence Day theme cake की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। चैनल पर न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.